हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल कविता अकेडमी में। तो स्टार्ट करते हैं हम, ये चैप्टर नंबर वन है NUTRITION IN PLANT और क्लास सेवन का है। तो हम स्टार्ट करते हैं। In class six you learn that food is essential for all living organism. You also learn that carbohydrates, protein, fats, vitamins and minerals are component of foods. These components of food are called nutrients and are necessary for our body. ये कह रहा है कि क्लास सिक्स में आप पढ़ चुके हो कि फूड सभी के लिए, जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं उन सबके लिए बहुत ज़रूरी एसेंशियल्स है। मेनली हम बात करें फूड में तो फूड का अगर हम बात करें कि फूड्स के जो कंपोनेंट्स हैं, जो हम न्यूट्रिएंट्स कहलाते हैं, वो कहलाते हैं carbohydrate, proteins, carbohydrate, proteins, fat, vitamins, minerals. ये सारे कहलाते हैं component of food, components of food और कंपोनेंट्स ऑफ फूड ही कहलाते हैं न्यूट्रिएंट्स। जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं उन सभी को किसकी आवश्यकता होती है? फूड की, रिक्वायर फूड। प्लांट्स कैन, अगर हम बात करें प्लांट्स, हमारे लिविंग ऑर्गेनिज्म में मेनली प्लांट्स एनिमल्स आते हैं। अगर ह्यूमन भी बात करें तो ह्यूमंस भी किसमें आता है? एनिमल्स में। तो प्लांट्स ही एक ऐसे वर्ल्ड में ऐसे हैं जो अपना खाना स्वयं बना सकते हैं। Plants can synthesize food for themselves but animal include humans can not. वो कह रहे हैं जो प्लांट्स है वो केवल अपना खाना खुद बना सकते हैं, लेकिन animals and including human animals, क्योंकि मैंने भी बताया कि एनिमल्स में ह्यूमन भी एनिमल्स में आते हैं, वो अपना खाना अपने आप सिंथेसाइज नहीं कर सकते, फिर डिपेंड होते हैं प्लांट्स पर या एनिमल्स पे। अगर हम बात करें हर्बीवोरस, जो हर्बीवोरस प्लांट्स होते हैं, हर्बीवोरस होते हैं जो ओनली प्लांट्स खाते हैं, तो वो केवल प्लांट्स पे डिपेंड करेंगे। लेकिन अगर हम बात करें ऑमनीवोरस की, तो प्लांट और एनिमल्स दोनों पे डिपेंड होता है। इस तरीके से हम कह सकते हैं कि डायरेक्टली या इनडायरेक्टली जितने भी लिविंग्स ऑर्गेनिज्म है like animals and humans depend animals and plants both. Thus humans and animals are directly indirectly depend on plants. अब बूजो कहना चाह रहा है, Boojho wants to know how plants prepare their own food. उन्होंने कहा कि प्लांट्स कैसे अपना खाना बना सकता है, क्योंकि वो भी लिविंग है और हम भी लिविंग है, फिर डिफरेंस क्या है हम दोनों में? रीजन होगा कि जो आपने देखा होगा कि प्लांट्स किस कलर के होते हैं, ग्रीन कलर के, लेकिन आपने किसी एनिमल्स को ग्रीन कलर देखा है, किसी ह्यूमन को नहीं, क्योंकि जो ग्रीन कलर का रीजन है कि प्लांट्स हैव क्लोरोफिल, जिसके कारण क्लोरोफिल ही क्या करता है, उसको हेल्प करता है सनलाइट्स को कैप्चर करने में और उसको बाद में खाने में, फूड में चेंज कर देता है। उस सोलर एनर्जी को वो एक, एक केमिकल एनर्जी में चेंज करता है, ठीक है, ग्लूकोज में चेंज कर देता है। ये हम आगे पढ़ेंगे। तो हम स्टार्ट करते हैं पहले मोड ऑफ NUTRITION IN PLANT, कि किस तरीके से प्लांट्स अपना खाना, न्यूट्रिशन मीन्स किस तरीके से वो अपना खाना इंटेक करता है और उसको यूटिलाइज करता है।
Plants are only organisms that can prepare food for themselves by using water, carbon dioxide and minerals. कि प्लांट्स एक ऐसे ऑर्गेनिज्म है जो प्रिपेयर करते हैं अपना खाना किसकी हेल्प से? Water, carbon dioxide and minerals. ये सारे क्या कहलाते हैं? रॉ मटेरियल्स कहलाते हैं। रॉ मटेरियल्स मीन कि जितने भी मटेरियल्स हम जो यूज कर रहे हैं खाना बनाने में, वो सारे क्या कहलाएँगे? रॉ मटेरियल्स। और ये सारे मटेरियल्स उसे कहाँ से मिलते हैं? अपने सराउंडिंग से, अपने आसपास के एनवायरनमेंट से। The nutrients enable living organisms to build their body. ये सारे जो होते हैं न्यूट्रिएंट्स वो अनेबल्स, अब ये क्यों जरूरी होते हैं किसी लिविंग ऑर्गेनिज्म के? इसका मेन रीजन है कि बिल्ड देयर बॉडीज, वो उनकी बॉडी बनाते हैं टू ग्रो, बढ़ने के अंदर। अगर आप खाना नहीं खाओगे तो आपको एक प्रॉपर क्या नहीं मिलेंगे, न्यूट्रिएंट्स नहीं मिलेंगे और आपकी ग्रोथ रुक सकती है, तो वो आपको बढ़ने में हेल्प करते हैं। To repair damage part of their body, अगर आपकी किसी बॉडी पार्ट में कोई डैमेज होता है, चोट लग जाती है, कोई घाव, कोई वुंड, कोई घाव हो जाता है, तो क्या करता है डॉक्टर? आपको देता है ना, आपको डॉक्टर क्या करेगा, विटामिन देगा, मिनरल्स की, विटामिन की टैबलेट देगा। तो ये क्या करते हैं, ये हमारी बॉडी को हील, डैमेज पार्ट को क्या करता है, उसको रिपेयर करते हैं। Provide energy to carry out life process. हमारी जो लाइफ की जो एक्टिविटी हम जो डेली करते हैं, चलना, घूमना, फिरना, खेलना, इस सब के लिए एनर्जी कहाँ से मिलती है? इस फूड से ही मिलती है। और ये फूड हमें कहाँ से मिलता है? अगर प्लांट्स की बात करें तो वे अपने आप बनाएँगे, लेकिन अगर हम बात करें एनिमल्स की, ह्यूमंस की, तो ये सब डिपेंड होते हैं प्लांट्स पर। तो nutrition is the mode of taking. अब हम बात करें, बार बार मैं बोल रही हूँ NUTRITION, NUTRITION. ये NUTRITION होता है क्या है? एक मेथड है, ये एक मोड है जिसके द्वारा प्लांट्स या कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है खाना इंटेक मतलब अंदर लेता है और उसको अपनी बॉडी से, बॉडी के द्वारा यूटिलाइज करता है। तो NUTRITION is the mode of taking food by an organism and its utilization by the body. अब ये क्या होगा, मोड ऑफ NUTRITION जो है, जो खाना खाने का तरीका है, वो दो अलग अलग तरीका, दो टाइप का मेनली है। किस तरीके से, या तो वो खुद बनाएगा या किसी दूसरे पे डिपेंड होगा। जो ऑटोमेटिक, ऑटो आपने पढ़ा होगा ऑटोमेटिक जो अपने आप चलती है, इसी तरीके से प्लांट्स क्या होता है, ऑटोट्रॉपिक कहलाते हैं। जो प्लांट्स का जो मोड है वो ऑटोट्रॉपिक NUTRITION कहलाता है, क्योंकि वे अपना खाना स्वयं बनाते हैं। The mode of NUTRITION which organism make food themselves, कि जिन भी, जो भी ऑर्गेनिज्म है जो अपना खाना खुद बनाते हैं, ठीक है, किसी भी उससे जितने भी रॉ मटेरियल्स मिलते हैं अपनी सराउंडिंग से और अपना खाना खुद रेडी करते हैं, वो सारे कहलाते, वो सारे कहलाते हैं ऑटोट्रॉप्स। ये ध्यान रखना, ऑटोट्रॉप्स और ऑटोट्रॉपिक दोनों में डिफरेंस है। अगर वो पूछे कि मोड ऑफ NUTRITION तो आपको ऑटोट्रॉपिक लिखना है। अगर वो बात करे कि व्हाट इज ऑटोट्रॉप्स, तो ये ध्यान रखना कि which organ, which organism make food themselves and And use by the body, तो ये कहलाएगा ऑटोट्रॉप्स। लेकिन अगर कहेगा कि which organism make themselves food, themselves food from simple substance, which type of nutrition, तो आप कहोगे ऑटोट्रॉपिक NUTRITION, क्योंकि जो ऑर्गेनिज्म जो होते हैं वो अपना खाना खुद बना रहे हैं, वो कहलाता है ऑटोट्रॉपिक ऑफ NUTRITION। और जो दूसरों पे डिपेंड होगा वो कहलाएगा हेट्रोट्रॉप्स। वो क्या कहलाएँगे? हेट्रोट्रॉप्स कहलाएँगे। अगर हम बात करें मोड ऑफ NUTRITION की तो हेट्रोट्रॉपिक कहलाएगा। ये ध्यान रखना, यहाँ पे कंफ्यूज हो सकते हो आप। हेट्रोट्रॉप्स तो वो कहलाएँगे और मोड ऑफ NUTRITION कहलाएगा हेट्रोट्रॉपिक। अब पहेली वांट्स टू नो, अब वो कह रही है कि पहेली जानना चाह रही है कि wants to know why our body can not make food from carbon dioxide, water, minerals like plants to do. अब वो कहना चाह रहा है कि हमारी बॉडी क्यों नहीं खाना बना सकती, बल्कि हमारी बॉडी को भी क्या इजीली अवेलेबल होगा कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर्स, मिनरल्स, फिर हमारी बॉडी खाना क्यों नहीं बना सकती? क्योंकि जो हमारी बॉडी के अंदर है, मैंने बताया था कि हमारी बॉडी के अंदर क्या नहीं है, क्लोरोफिल नहीं है, क्लोरोफिल एब्सेंट है, जिसकी वजह से हमारी बॉडी खाना नहीं बना सकती है। हमारी बॉडी के अंदर क्या नहीं है, लीव्स नहीं है। लीव्स में क्या है, ग्रीन कलर प्रेजेंट होता है, जो क्लोरोफिल होता है, जो उसके लिए खाना बनाती है। तो फूड फैक्ट्रीज क्या होती है लीव्स में, प्लांट में, सॉरी, फूड फैक्ट्रीज प्लांट्स में क्या होती है, लीव्स होती है, जो प्लांट के लिए खाना रेडी करती है। और हमारे अंदर क्या होता है, ये एब्सेंट होती है। अभी जानना चाह रहा है कि हाउ डू प्लांट्स ऑब्टेन, वो किस तरीके से रॉ मटेरियल्स ऑब्टेन करता है सराउंडिंग से एंड कैसे ट्रांसपोर्ट करता है। तो इसके मेन है, अगर आप इसके आगे पढ़ोगे और सिक्स में भी पढ़ा होगा, जाइलम फ्लोएम एक टू स्टेट वे का था, अगर आपने ध्यान से देखा होगा तो उसमें एक टू स्टेट वे था स्टेम का। ये हम आगे पढ़ेंगे, उससे पहले हम देखते हैं कि प्लांट कैसे खाना बनाएगा, ठीक है। ये कहलाता है, ये जो मैं प्लांट जो, जो अपना खाना बनाने का प्रोसेस है प्लांट का, वो कहलाता है photosynthesis. Photosynthesis is the mode, photosynthesis is the process in which plant make food with the help of carbon dioxide, water and mineral. तो अब ये बनाएगा कैसे, ये पहुंचेगा कैसे, वो जानना चाह रही है, ठीक है। तो सबसे पहले तो इसमें जो प्लांट्स होता है उसके अंदर जो लीव्स होती है, इसके अंदर आपने देखा होगा ये ग्रीन कलर की होती है, इसके अंदर क्या होता है, क्लोरोफिल होता है। क्लोरोफिल क्या करता है, सनलाइट्स को कैप्चर करता है। तो सनलाइट कैप्चर करने का काम किसने किया, क्लोरोफिल का। अब जो इसकी जो रूट्स होती है, जो प्लांट्स की जो रूट्स है, वो क्या करेगी, वाटर को एब्जॉर्ब करेगी। अगर हम बात करें तो वाटर को क्या करेगी, एब्जॉर्ब करेगी। अगर मैं बात करती हूँ, एक प्लांट है, यहाँ पे रूट्स है, अब ये रूट्स क्या करेगी, यहाँ से क्या करेगी, वाटर को एब्जॉर्ब करेगी और ऊपर जाइलम के थ्रू, एक होता है जाइलम, जाइलम के थ्रू क्या होगा, ये पानी कहाँ जाएगा, ऊपर पहुंचेगा।
जाइलम के थ्रू ये पानी ऊपर पहुंचेगा इस तरीके से, कहाँ तक? इस लीफ तक पहुँच जाएगा। इस लीफ में क्या होंगे? छोटे छोटे होल्स होंगे जिसे स्टोमेटा कहते हैं, इस तरीके से। अब ये स्टोमेटा जो है, ये स्टोमेटा है, ये स्टोमेटा की स्ट्रक्चर है, ये ओपनिंग स्टोमेटा है, मतलब ये खुला हुआ है। अब क्या करेंगे, जो आसपास की जो CO2 gas है वो स्टोमेटा के थ्रू इसके अंदर जाएगी। तो इस तरीके से ये गैस कहाँ पहुँची? इस लीफ के अंदर। वाटर कहाँ से पहुँचा? पहुँचा रूट के थ्रू। और इस गैस किसके गैस जो सीओ कार्बन डाइऑक्साइड किसके थ्रू यहाँ तक पहुँची? स्टोमेटा के थ्रू। अब यहाँ पर क्या आ गया? वाटर मिल गया, CO2 मिल गया और सनलाइट मिल गई। सनलाइट किसने कैप्चर करी? क्लोरोफिल ने, इसने, क्लोरोफिल ने। ये देखा होगा आपने, क्लोरोफिल ने। अब इनकी हेल्प से क्या करते हैं, ये इजीली खाना जो इसको सोलर एनर्जी को केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर देते हैं और क्या बना लेते हैं? ग्लूकोज बना लेते हैं। और किसके फॉर्म में स्टोर होता है? स्टार्च के फॉर्म में। तो all the raw materials must reach the leaf. अभी सारे मटेरियल्स क्या होने चाहिए? इस लीफ तक पहुँचने चाहिए। Water and minerals present in the soil are absorbed by the root and transported to the leaf. कि सबसे पहले रूट्स इनको एब्जॉर्ब करती है और लीफ तक ट्रांसपोर्ट करती है। Carbon dioxide from air is taken through the tiny pores present on the surface of leaves. अब वो कह रहा है कि छोटे छोटे होल्स होते हैं जो लीव्स के अंदर होते हैं, वो कार्बन डाइऑक्साइड को जैसे हमारे नोज में नोस्ट्रिल होते हैं, इस तरीके से ही लीफ में स्टोमेटा होते हैं जो गैसेस का एक्सचेंज करता है। These pores are surrounded by guard cells. ये सारे किसके से सराउंडेड होते हैं? गार्ड सेल्स से। ये इनको ओपन एंड क्लोज होने में हेल्प करती है। इस तरीके से क्या करेंगे, अब कह रहा है Boojho wants to know how water, वही बात कह रहा है जो मैंने बताया कि इसमें एक होता है फ्लोएम्स और एक होता है जाइलम्स। जाइलम्स क्या करेगा? जाइलम्स क्या करेगा? ऊपर पानी को पहुंचाएगा, कहाँ तक? लीफ तक। जाइलम क्या करेगा? इस पानी को, ये जो पानी है इस वाटर को ऊपर पहुंचाएगा इस तरीके से। और इसमें एक और होता है फ्लोएम्स। यहाँ पे इसने क्या बनाया? फूड बनाया फोटोसिंथेसिस प्रोसेस से। किससे? फोटोसिंथेसिस प्रोसेस से फूड बनाया। अभी फूड क्या हुआ, यहाँ पर एक होता है फ्लोएम। फ्लोएम क्या करेगा? इस फूड्स को पूरे प्लांट में डिस्ट्रीब्यूट कर देगा, ट्रांसपोर्ट करेगा पूरे प्लांट में, लीफ में, स्टेम में। इस तरीके से क्या करा, पूरे प्लांट में जो होता है, जो रॉ मटेरियल्स का है उसका, और जो फोटोसिंथेसिस के, जो फोटोसिंथेसिस के द्वारा जो फूड, जो प्रोडक्ट बना है, जो फूड बना है, उसको पूरे प्लांट में पहुँचा देगा। इस तरीके से इसमें इसका मेन रोल होता है फ्लोएम एंड जाइलम का।
अब जो होता है, जो the leaves have a green pigment. अब लीव्स में क्या होता है, ग्रीन पिगमेंट होता है जिसे हम क्लोरोफिल कहते हैं। अब यही क्वेश्चन पूछ सकता है कि ग्रीन का जो, जो लीफ का जो ग्रीन कलर होता है वो किस रीजन से होता है, तो मेनली आंसर है क्लोरोफिल की वजह से। अब हु कैप्चर द सनलाइट, तो इसका आंसर भी बनेगा chlorophyll is the capture the energy of the sunlight. This energy is used to synthesize, prepare food from carbon dioxide and water. Since the synthesis of food occur in the presence of sunlight, it is called photosynthesis. अब ये पूछा जाए कि what is photosynthesis, तो आप ये बोल सकते हो photosynthesis is the process in which plant make food with the help of carbon dioxide, waters and sunlight. So we find that chlorophyll, sunlight, carbon dioxide, water are necessary to carry out process of the photosynthesis. अब ये भी प्रश्न बन सकता है आपके किसी भी कॉम्पिटिशन, कॉम्पिटिशन एग्जाम में कि which is the, which is the necessary to carry out the process of photosynthesis. तो chlorophyll, sunlight, carbon dioxide, water, these are necessary to carry out the process of photosynthesis. It is a unique process to on the earth. अब वो कह रहा है कि यूनिक प्रोसेस है, क्यों है? क्योंकि प्लांट ही एक ऐसे ऑर्गेनिज्म है जो सोलर एनर्जी को कैप्चर करेंगे और उसको स्टोर करके किसमें कन्वर्ट कर देंगे, केमिकल एनर्जी में। नहीं तो सोलर एनर्जी को अब क्या करा, केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर दिया, और वो जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है अदर, उनके अंदर क्या होता है, फूड के रूप में वो अपना यूज को यूज करते हैं। तो अगर हम बात करें कि सन ही एक अल्टीमेट सोर्स है, सोर्स है जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म का, क्योंकि अगर सनलाइट ही नहीं हुई तो फोटोसिंथेसिस प्रोसेस भी नहीं होगा। तो sun is the ultimate source of energy for all living organism, क्योंकि जितने भी जो खाना बन रहा है, जिनको फूड प्रोवाइड हो रहा है, वो सन की वजह से ही हो रहा है। इसलिए हम कह सकते हैं sun is the ultimate source of energy for living organism. Can you imagine life on earth in the absence of photosynthesis? तो नो, क्योंकि अगर फोटोसिंथेसिस नहीं होगा तो फूड प्रिपेयर नहीं होगा, और फूड नहीं होगा तो जितने भी एनिमल्स हैं जो प्लांट पे डिपेंड है, मोस्टली सभी प्लांट पे डिपेंड है डायरेक्टली एंड इनडायरेक्टली वे में, तो वो क्या होगा, लाइफ सर्वाइव ही नहीं होगी। ठीक है, the survival of the almost all living organism directly indirectly depend upon the food made by the plant. क्योंकि अगर उस फोटोसिंथेसिस करेंगे तो हमें ऑक्सीजन मिलेगी जो हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, ठीक है, हमें खाना मिलेगा। Besides the oxygen is which is essential for the survival of all organisms is produced during the photosynthesis. In the absence of photosynthesis, life would be impossible on the earth. क्योंकि इसमें हमें ना तो ऑक्सीजन मिलेगी ना ही हमें खाना मिलेगा। During photosynthesis, chlorophyll containing cells of living leaves in the presence of sunlight use carbon dioxide. अब ये आपको डेफिनेशन पूछे तो आप यहाँ से यहाँ तक लिख सकते हो।
कि पूछे कि व्हाट इज़ फोटोसिंथेसिस तो आपको ये लिखना है during photosynthesis chlorophyll containing cell of leaves in the presence of sunlight use carbon dioxide and water of synthesis synthesizes carbohydrates. This process can be represent is an equation during the process oxygen is released. तो हम इक्वेशन से इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं। जैसे मैंने बोला हमने क्या लिया, वाटर लिया, इसको हम H2O लिख सकते हैं। वाटर को हम क्या लिख सकते हैं, H2O plus CO2 carbon dioxide, और यहाँ से क्या करी, सनलाइट, और क्या बन गया, ग्लूकोज बन गया, प्लस ऑक्सीजन रिलीज हो गई। ठीक है, तो इस तरीके से ही हम इस इक्वेशन के रूप में भी इसको शो कर सकते हैं। ये एक इक्वेशन बन गई, मतलब समीकरण के रूप में। The presence of starch in leaves indicate the occurrence of the photosynthesis. अगर हम किसी लीफ का स्टार्च टेस्ट करेंगे तो वो देखेंगे आप, जब लीफ को उसमें आयोडीन डालकर आप टेस्ट करोगे तो ब्लू ब्लैक में कन्वर्ट हो जाएगी। ये शो करता है कि जो जितनी भी लीव्स है उसके अंदर क्या होती है, फोटोसिंथेसिस प्रोसेस होता है। और ये जो जो ग्लूकोज बना है वो किस फॉर्म में डिपॉजिट होता है, उसमें स्टार्च के फॉर्म में स्टोर होता है। ये देखो, carbon dioxide plus water, sunlight, chlorophyll, और क्या बन गया, कार्बोहाइड्रेट प्लस ऑक्सीजन। इसे ग्लूकोज भी बोल सकते हैं। ये मैंने आपको डायग्राम के द्वारा बता दिया। अब हमने पढ़ा ये फोटोसिंथेसिस कि पहला तो क्या होगा प्लांट्स में मोड और NUTRITION ऑफ मोड क्या है, ऑटोट्रॉपिक। दूसरा हेटरोट्रॉपिक। कुछ प्लांट ऐसे भी होते हैं जो अपना खाना खुद नहीं बना सकते, कुछ प्लांट ग्रीन जिसमें क्लोरोफिल एब्सेंट होता है, लेकिन कुछ प्लांट ऐसे हैं जिसमें क्लोरोफिल भी होता है, फिर भी वो अदर प्लांट्स पे डिपेंड होते हैं, अदर एनिमल्स पे, अदर इंसेक्ट पे डिपेंड होते हैं। तो हम बात करते हैं उनकी other mode of NUTRITION plant. सबसे पहले देखिए, there are some plants which do not have chlorophyll. कुछ प्लांट्स होते हैं जिनके अंदर क्लोरोफिल नहीं होता। They can not synthesize food, वो अपने आप खाना नहीं बना सकते। तो how do they survive and from where do they derive NUTRITION, कि किस तरीके से सर्वाइव करेंगे, कहाँ से अपना NUTRITION डेराइव, कहाँ से वो अपना NUTRITION इनटेक करेंगे। तो like humans, animals, such plants depend on the food produce by the other plant. इस तरीके से जैसे हम ह्यूमन एनिमल्स दूसरे प्लांट्स पे डिपेंड है, ऐसे कुछ क्या करते हैं, कुछ प्लांट्स अदर प्लांट्स पे डिपेंड होते हैं। ठीक है, कुछ इंसेक्ट्स पे डिपेंड होते हैं। दे आर यूज, ये कहलाते हैं हेटरोट्रॉपिक मोड ऑफ NUTRITION। इसे क्या कहेंगे, हेटरोट्रॉपिक मोड ऑफ NUTRITION। और ये क्या कहलाएँगे, हेटरोट्रॉप्स कहलाएँगे। अब आप देखिए इसमें आपको येलो वायरी ब्रांच स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है, ट्विनिंग मतलब चारों तरफ इस तरीके से लिपटी हुई है। ये देखो, ये क्या कहलाती है, कस्कुटा और अमरबेल कहलाती है। अब ये क्या करती है, किसी भी होस्ट प्लांट पर ऊपर फैल जाती है, स्प्रेड हो रखी है इस तरीके से। अब क्या करेगी, अपना खाना इस होस्ट प्लांट से क्या करेगी, उससे, उससे सकिंग करेगी, मतलब उससे वो क्या करेगी, उससे रेडीमेड खाना उसे वहाँ से इस प्लांट से वो इनटेक करेगी। ठीक है, क्योंकि इसके पास क्लोरोफिल नहीं है। It does not have chlorophyll, it, it did not make It does not make food themselves. It takes readymade food from the plants on which it's climbing. ये जिसमें इसमें क्लाइंबिंग करती है उसी से क्या करती है, खाना इंटेक करती है। The plant on which it climb is called host. जिस पर ये रहती है उसे होस्ट बोलते हैं। लेकिन जब आपने देखा कि इसने चारों तरफ से इसको कवर कर लिया तो ये क्या करती है कि इसको प्रॉपर सनलाइट, प्रॉपर कुछ ऐसी चीज़ें होती है, न्यूट्रिएंट्स जो उसको उससे डिप्राइव करती है, उसे उस होस्ट प्लांट को उससे वंचित रखती है, मतलब उसे मिल नहीं पाते प्रॉपर, ठीक है। तो ये हम कह सकते हैं ये कैसा हो गया, ये उस पर डिपेंड है, उससे सकिंग कर रहा है, तो इसे कहेंगे parasites. Cuscuta is called parasite. तो पैरासाइट्स क्या होते हैं, which organism depend on other plants, ठीक है, and, and deprive the host of valuable nutrients, और कुछ वेरिएबल न्यूट्रिएंट्स से उनको होस्ट को डिप्राइव करती है, ठीक है, उन्हें प्रॉपर न्यूट्रिएंट्स नहीं मिल पाते। ये क्या कहलाता है, पैरासाइट्स कहलाते हैं, और ये मोड कहलाता है पैरासिटिक कहलाते हैं। ये क्या कहलाते हैं, पैरासिटिक कहलाते हैं। आपने कुछ ऑर्गेनिज्म भी देखे होंगे, जैसे आपने कुछ एनिमल्स भी देखे होंगे, मॉस्किटो, ये पैरासाइट्स है क्योंकि वो आपकी बॉडी पे बैठता है और आपके जो ब्लड को सकिंग करता है, बदले में आपको कुछ देता है, नहीं देता ना, तो ये क्या होगा, ये उसको डिप्राइव कर रहा है, उसका ब्लड सकिंग कर रहा है। बट बैड बग्स होती है, लाइस होती है, लीचीज लीच होती है, ये सारे क्या करते हैं, सक द ब्लड ऑफ, तो ये भी क्या कहलाते हैं, पैरासाइट्स कहलाते हैं। अब हमने बात की है, हमने बताया ये तो अगर जो नॉन क्लोरोफिल है, जिनके अंदर क्लोरोफिल है, लेकिन कुछ प्लांट्स आपने देखा होगा क्लोरोफिल होता है, ग्रीन कलर के होते हैं, जो आपने सुना होगा इंसेक्टिवोरस प्लांट के बारे में, आपने पढ़ा होगा पिचर प्लांट, सैंड्यूस, निपेंथिस, ये सारे कैसे हैं, ये ग्रीन कलर के हैं, लेकिन ये क्यों इंसेक्ट्स खाते हैं, ये ग्रीन है, ये भी फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं, फिर why they are trap the insects and digest them, ठीक है। तो there are few plants which can trap insects and digest them. It is, is it not amazing? Such plants may be green, ये ग्रीन है, अदर कलर है, फिर भी क्या करते हैं, ये एब्जॉर्ब करते हैं, वो सॉरी इंसेक्ट्स ईट करते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये जिस सोइल्स में ग्रो करते हैं, जिस सोइल्स में ग्रो करते हैं वो क्या करती है, लैक ऑफ न्यूट्रिएंट होती है। क्या होती है, lack of nutrient, lack of nutrient, proper क्या नहीं होते, न्यूट्रिएंट नहीं होते, इसलिए क्या करते हैं, इंसेक्ट्स को, इंसेक्ट्स को ईट करते हैं और वो अपने न्यूट्रिएंट्स की जो डेफिशिएंसी है उसको कंप्लीट करते हैं, पूरी करते हैं। तब अभी इसकी स्ट्रक्चर क्या होती है, द पिचर लाइक का जग लाइक स्ट्रक्चर, ये देखो इस तरीके से एक जग लाइक स्ट्रक्चर है, एक जग लाइक स्ट्रक्चर है। Modify the part of leaf. अब ये पूछ सकता है कि जो पिचर प्लांट की जो स्ट्रक्चर होती है वो किसका पार्ट है, लीफ का एक मॉडिफाई पार्ट है। इसमें एक लीफ ये दिख रही है, कन्वर्ट हो आती है इस तरीके से पिक्चर्स में, और इसका जो अपेक्स होता है वो एक ढक्कन की तरह काम करता है। जैसे ही इसमें क्या, इसके अंदर इस तरीके से होती है स्ट्रक्चर, इसके अंदर अंदर हेयर होते हैं इस तरीके से। ये हेयर क्या होते हैं, ये हेयर जो होते हैं वो डायरेक्टली डाउनवर्ड्स होते हैं। कैसे होते हैं, डाउनवर्ड्स, नीचे की तरह।
The apex of leaf forms a lid, और इसका जो अपेक्स होता है वो ढक्कन की तरह कार्य करता है। जैसे ही इस पर कोई इंसेक्ट लैंड करेगा तो ये क्या होगा, ये इसके अंदर इसकी जो हेयर्स है उसके अंदर क्या कर जाएगा, ट्रैप हो जाएगा। और वो जितना निकलने की कोशिश करेगा तो आपको पता है कि जो हेयर्स है वो कहाँ पर एंटेंगल है, इनटू द डाउन साइड, तो वो नीचे की नीचे जाता जाएगा और उसके अंदर क्या हो जाएगा, उसके हेयर्स में ट्रैप हो जाएगा और ये ढक्कन क्लोज हो जाएगा। और ये क्या करेंगे, कुछ जूसेस सीक्रेट करेंगे और उसको किसमें कन्वर्ट कर देंगे, जो उसको उसको डाइजेस्ट सीक्रेट करने के बाद न्यूट्रिएंट्स में, और वो न्यूट्रिएंट्स किसमें, इस जो इस प्लांट्स के द्वारा क्या कर लिया जाएगा, अब्जॉर्ब कर लिया जाएगा। और इस तरीके से ये इस तरीके से अपने जो न्यूट्रिएंट्स की होती है जो डेफिशिएंसी है उसको क्या करते हैं, पूरा करते हैं। इस तरीके से जो जितने भी प्लांट्स है जो इंसेक्ट्स को ईटिंग करते हैं वो कहलाते हैं इंसेक्टिवोरस प्लांट। इसके एग्जाम्पल है पिक्चर प्लांट, सैंड्यूस, निपेंथिस, ये सारे इसके एग्जाम्पल है। अब नेक्स्ट है सैप्रोट्रॉप्स। नेक्स्ट क्या है, saprotrophs. You might have been seen packets of mushroom. आपने देखा होगा, आप जब मम्मी आपकी अम्मी सब्जी बनाती होगी तो कुछ पैकेट्स होते हैं जिनमें इस तरीके से स्ट्रक्चर वाले व्हाइट कलर की इस तरीके से होती है मशरूम। अभी व्हाइट कलर की क्योंकि इनमें क्लोरोफिल नहीं होता, तो ये किस तरीके से अपना खाना खाना जो होते हैं किस तरीके से अपना फूड ये बनाते हैं। तो ये मेन ये ये क्या करते हैं, ये सारे क्या करते हैं, ये जिस तरीके से जो फंगी है इसे बोलते हैं फंगी, एल फंगी होती है, क्या कहती है, एक फंगी है मशरूम एक तरह से फंग फंगी है, लेकिन वो कैसी है, हमें यूजफुल फंगी है क्योंकि हम इसे सब्जी के रूप में, वेजिटेबल्स के रूप में खाते हैं। ये कहलाते हैं सैप्रोट्रॉफ्स। सैप्रोट्रॉफ्स मीन्स मतलब जो डेड और डिके मैटर से अपना खाना इंटेक करते हैं। हमने क्या पढ़ा, हमने पढ़ा ऑटोट्रॉफ्स जो अपने आप बनाते हैं, फिर हमने पढ़ा पैरासिटिक जो दूसरे होस्ट प्लांट पे डिपेंड होते हैं, तीसरा हमने पढ़ा इंसेक्टिवोरस प्लांट जो इंसेक्ट से अपना फूड जो फूड इनटेक करते हैं, फिर हमने पढ़ा सैप्रोट्रॉप्स। सैप्रोट्रॉप्स क्या करते हैं, जितने भी डेड डिकेइंग मटेरियल्स है उनसे अपना खाना बनाते हैं। उनके पास क्या नहीं होता, क्लोरोफिल नहीं होता, वो फोटोसिंथेसिस नहीं कर सकते, तो ये दूसरों पे डिपेंड होते हैं। जैसे आपने देखा होगा, आप एक ब्रेड लेना, उसे थोड़े दिन के लिए रख देना, लेकिन थोड़ा वो मॉइस्ट होनी चाहिए। आप देखोगे थोड़े दिन में उस तरीके से ग्रीन कलर की होती है। कई बार आपने अपना लंच बॉक्स देखा होगा, अगर आप टिफ़िन निकालना भूल जाते हो तो दो दिन तक अगर टिफ़िन बैग में रखा जाता है तो आपको चारों तरफ वाइट कलर की, ग्रीन कलर की फंगी दिखाई देगी। वो ये सारे क्या कहते हैं, सैप्रोट्रॉफ्स होते हैं। वो क्या करते हैं, जितने भी डेड और सड़े गले जो पदार्थ होते हैं, सैड डेड और डिके मेटल्स है, उन पर क्या करते हैं, पहले सबसे पहले क्या करते हैं, एक जूस सीक्रेट करते हैं। सबसे पहले जूस सीक्रेट करते हैं, फिर उसको किस में कन्वर्ट करते हैं, इसको सोल्यूबल फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं, और फिर उसको क्या करते हैं, उसको उसको एब्जॉर्ब कर लेते हैं इस तरीके से। तो first they secreted digestive juice on the dead and decay materials and convert into the soluble nutrients and absorb by the Plants like fungi. अब आप ये सोच सकते हो कि ये फंगी ये अचानक कैसे इस पे आ गई, कहाँ से आ गई? तो ये क्या होता है कि ऑलरेडी हमारे एनवायरनमेंट में क्या होते हैं, इनके स्पोर्ट्स जो होते हैं जो घूमते रहते हैं, ठीक है। जैसे ही उन्हें अपने फेवरेबल कंडीशन मिलती है तो वो उस पर लैंड करते हैं और ग्रो कर जाते हैं, ठीक है। और वो क्या करते हैं, उससे अपना इजीली अपना फूड एब्जॉर्व करते हैं उन मटेरियल से। जैसे आपने देखा होगा पी अचार, मम्मी इसलिए अचार को किसमें रखती है, ऑयल में रखती है। अगर आप तेल, अगर आपका तेल ख़त्म हो जाए अचार में तो आपका अचार खराब हो जाएगा। आपने लेदर के देखे होंगे शूज़, क्लोथ, जो बारिश के दिनों में क्या होते हैं, ख़राब होते हैं। क्योंकि बारिश के दिनों में क्या होता है, उन्हें रेनी सीजन में क्या होता है, उनको फेवरेबल कंडीशन मिल जाती है, ठीक है, इसलिए वो इजीली ग्रो कर जाते हैं। इस तरीके से हमने देखा जो different mode of nutrition plant, अलग-अलग तरीके के NUTRITION जो मोड है वो NUTRITION है प्लांट में, उनका तरीका अलग-अलग है कि किस तरीके से वो किस चीज़ से खाना ले रहे हैं, डिपेंड कर रहे हैं, किस पे डिपेंड कर रहे हैं। जो प्लांट्स पे डिपेंड कर रहा है लाइक होस्ट, वो कहला रहे हैं पैरासिटिक। जो डेड एंड डिकेइंग मटेरियल से यूज़ कर रहे हैं वो कहला रहे हैं सेप्रोट्रॉफ्स। और जो किससे कर रहे हैं, जो इंसेक्ट से कर रहे हैं तो इंसेक्टिवोरस कहलाएँगे, ठीक है। अब हमने एक तीन पढ़ लिए, हेटेरोट्रॉपिक में तीन पढ़ लिए। अब एक और रिलेशन पढ़ेंगे जिसमें वो क्या करते हैं, एक दूसरे के साथ रहकर मिलजुल कर काम करते हैं। वो एक दूसरे के साथ मिलजुल कर अपना खाना, अपना फूड और शेल्टर को क्या करते हैं, शेयर करते हैं। Some organism like together, live together and share both shelter and nutrients. This relationship is called symbiosis. जो एक दूसरे पे डिपेंड रहकर खाना और शेल्टर को शेयर कर रहे हैं, ये कहलाता है सिम्बायोसिस रिलेशन। इसका मेन एग्जाम्पल है एल्गी, एल्गी प्लस फंगी, जिसे हम कहते हैं लाइकेन। ओके, लाइकेन क्या करती है, लाइकेन जो है, अगर हम बात करें लाइकेन की, तो लाइकेन दो चीजों से मिलकर बना हुआ है। लाइकेन दो चीजों से मिलकर बना हुआ है, किस किस से, fungus plus algae and fungus से। एल्गी एंड फंगस, एल्गी और फंगस से मिलकर बना हुआ है। एक दूसरे से क्या करते हैं, ये पार्टनरशिप करते हैं और क्या बन, पार्टनरशिप करके एक दूसरे को क्या करते हैं, प्रोवाइड करते हैं फूड एंड शेल्टर। अब किस तरीके से करते हैं ये हम देखते हैं। अब आपने देखा होगा जब पानी बारिश के दिनों में जहाँ पे स्टैग्नेंट वाटर होता है, यहाँ पे ग्रीन कलर की स्ट्रक्चर आती है। क्या आती है, इस तरीके से ग्रीन कलर स्ट्रक्चर पूरे पे, ये कहलाती है एल्गी। क्या कहलाती है, एल्गी, एल्गा, एल्गी, ठीक है। अब ग्रीन कलर है मतलब इसमें क्लोरोफिल है, लेकिन हम बात करें फंगी की, फंगस जो व्हाइट कलर की होती है मेन, और भी कलर हो सकते हैं, ग्रीन भी हो सकता है, लेकिन इसमें क्या नहीं होती, इसमें एब्सेंट होता है क्लोरोफिल। अब ये अपना खाना तो क्या बना नहीं सकता, इसमें क्या होता है, क्लोरोफिल एब्सेंट होता है।
तो ये अपना खाना तो खुद बना नहीं सकता, तो किस पे डिपेंड होता है, ये अदर प्लांट पे डिपेंड होता है। तो मेनली क्या करेगा, लाइकेन जो होता है एल से फंगस और एल्गी से मिलकर बना होता है, एल्गी और फंगस से। फंगस के पास क्या है, फंगस के पास क्या नहीं है, फंगस के पास क्लोरोफिल नहीं है, तो वो उसको एल्गी को शेल्टर प्रोवाइड करेगा, उसे अपने लिए रहने के लिए घर देगा। और एल्गी के पास क्लोरोफिल है, वो खाना बनाएगा, ठीक है, फूड प्रिपेयर करेगा और किसे देगा, फंगस को। इस तरीके से ये एक दूसरे से मिलकर शेयरिंग कर कर क्या करते हैं, अपना खाना, अपना न्यूट्रिएंट्स लेते हैं। तो दिस रिलेशनशिप, इस तरीके का रिलेशनशिप कहलाता है symbiosis. Certain fungi live inside the root of plant. एक प्लांट भी हो सकता है, आप, होता है, आपने पढ़ा होगा pea plant, Leguminosae plant. Leguminosae plants के अंदर इस तरीके से जो जितने भी पल्सेस है, जितने भी लेग्यूमिनेसी प्लांट है, लेग्यूमिनस प्लांट या पी प्लांट, इनके अंदर क्या होता है, इस तरीके से नोड्स होते हैं। इसमें इसमें एक राइजोबियम नाम का एक बैक्टीरिया होता है, राइजोबियम क्या होता है, राइजोबियम। अब ये राइजोबियम क्या करता है, राइजोबियम जो नाइट एनवायरनमेंट की जो नाइट्रोजन है उसको नाइट्रेट में बदलता है। नाइट्रोजन को किसमें बदलता है, नाइट्रेट में। और ये प्लांट क्या करते हैं, इस नाइट्रोजन को, इसको तो यूज नहीं कर सकते, इस नाइट्रेट को यूज करते हैं। और प्लांट इसे क्या दे रहा है, शेल्टर दे रहा है। प्लांट इसे क्या दे रहा है, शेल्टर दे रहा है रहने के लिए। इस तरीके से, इस तरीके का जो रिलेशन है वो कहलाता है symbiosis relationship. The plants provide nutrient to fungus and it return the fungus provide water and certain nutrients. ठीक है, शेल्टर के साथ साथ उसे क्या प्रोवाइड कर रहा है, वाटर और न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड कर रहा है। इन ऑर्गेनिज्म का लाइकेन, ये कह रहा है इस तरीके से एक ऑर्गेनिज्म लाइकेन है जिसके अंदर क्लोरोफिल कंटेनिंग पार्टनर, तो क्या हो गया, एल्गा। अब ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि in lichens which, which is, which partner is, which partners have chlorophyll, तो आप बोल सकते हैं alga, and which provide shelter, fungus. तो आपको इसको बहुत, अगर आपको कंपटीशन एग्जाम एनएसओ है, OLYMPIADS एग्जाम है, एनटीएससी है, तो आपको बहुत एक एक लाइन से आपको डीपली पढ़ना होगा। एक एक लाइन से आपको इसको क्या बनाने होंगे, नोट्स बनाने होंगे, क्वेश्चंस बनाने होंगे, जब भी आप उसको क्वालिफाई कर सकते हो और अपने अच्छे पोजीशन ला सकते हो उसमें। अगर आपको ये video अच्छा लगे तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। Thank you and bye bye.